वेलकम फ्रेंट्स तो वेटोर क्लासेज तो एक और वीडियो आप लोगों के लिए है जो कि इंपॉर्टेंट आप के लिए तो चलिए इसको सवाल को सॉल्व करते हैं तो यह हम लोग सॉल्व करेंगे ऑप्शन से क्योंकि अगर उस तरीके से सॉल्व करिएगा तो यह बहुत डिफिकल्ट हो जाएगा तो हम माल लेंगे यहां पर ए हमारा पहला आप्शन से 2 प्लस रूट 3 है और बी हमारा 2 माइनस रूट 3 है तो a प्लस b निकालिए कितना आएगा 2 प्लस रूट 3 गट गया प्लस माइनस से आ गया 4 फिर a इंटू b करिए नीचे वाला पार्ट तो रूट ओवर 2 प्लस रूट 3 into 2 minus root 3 तो root के अंदर जो है a plus b a minus b है तो यह आपका हो जाएगा 2 square minus root 3 square तो equal to 4 minus 1 sorry 4 minus 3 तो आगे हमारा 1 तो यह 1 हो गया answer तो 4 पहले वाले से सही हो गया पर देखिए इस चूज कैसे करना है तो अगर आप ध्यान से देखेगा हर में a plus b a minus b का formula है तो जिसमें square करके subtract करने पर अगर 1 आ रहा है b वाले में अगर subtract करिएगा तो minus 1 जाएगा c वाले में करिएगा आप तो 7 आ जाएगा उसके बाद वाले में करिएगा तो भी 7 आएगा तो इसलिए हम लोग a वाले को choose कि a square minus b square वहाँ पर 1 आ रहा है ठीक है तो इसलिए को solve करते हैं अगर अच्छा लगाओ वीडियो तो प्लीज इसे like करे comment करे इस पर share करे subscribe करे अपने दोस्तों को बता है ताकि हमारे और subscriber बड़े क्योंकि we need subscriber to increase more video thank you for watching